ओम नमः शिवाय। जय महाकाल दोस्तों, मेरा नाम है दीप्ति और आपका मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि घर पर हम मिट्टी के शिवलिंग बनाकर कैसे अभिषेक करें, उनका कैसे पूजन करें, पूरी पूजा विधि मैं आपके साथ शेयर करूँगी। और मैं ये भी बताऊँगी कि विसर्जन कैसे करना चाहिए, उसकी क्या विधि होती है, उसके क्या नियम होते हैं। तो चलिए हमारे वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो मैंने जो ये शिव परिवार बनाया है, शिवलिंग बनाई है, इसका वीडियो मैंने पहले ही शेयर कर दिया है। कल मैंने इसका वीडियो डाल दिया था, अगर आपने ना देखा हो तो आप देख लीजिएगा, जिससे कि आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी कि हमें मिट्टी के शंकर जी Parthiv shivling हमें कैसे बनाना है घर पर। बहुत ही आसानी से बस 10 मिनट के अंदर ही बन जाते हैं। तो आप ज़रूर शिव परिवार बनाकर पूजन करें। अगर आप शिव परिवार नहीं बना सकते हैं तो कोई बात नहीं, आप सिर्फ शिवलिंग बना लें और शिवलिंग के अंदर ही शिव परिवार पूरा होता ही है, तो आप उसका भी पूजन कर सकते हैं। एक नियम ज़रूर बना लें कि आपको शिव परिवार या फिर शिव जी का पूजन करना है, चाहे मंदिर जाके करें, चाहे घर पर शिवलिंग बनाकर करें, चाहे आपके घर में जो भगवान की शिवलिंग हो उनका अभिषेक कर कर करें, पर मन एक नियम ज़रूर बना लें। नियम बनाने से क्या होता है कि हमें पता रहता है कि हमें आज पूजा करनी है, अभिषेक करना है, तो उसके लिए सारी सामग्री भी हमें पहले से ही उसकी तैयारी कर कर रखनी होती है। इसीलिए नियम बनाना बहुत ज़रूरी होता है, एक संकल्प लेना ज़रूरी होता है कि हम पूरे सावन माह में शिव जी का जो है वो उसकी शिवलिंग मिट्टी का बनाकर अभिषेक करेंगे। तो देखिए, सबसे पहले तो जो हमारी थाली है, जिस थाली में हम पूजन करने वाले हैं, उसको आप इस तरीके से रखिए कि उनकी जो जलाधारी होती है शिव जी की, वो उत्तर की तरफ हो और आपका जो मुख है वो पूरब की तरफ हो। इस तरीके से करना है। दीपक जला लेंगे सबसे पहले और हम सबसे पहले जल से अभिषेक करेंगे। जल से अभिषेक करें तो ध्यान रखिए तांबे के लोटे में जल भर कर करें, पर तांबे के लोटे में दूध नहीं भरना है, इसका ध्यान रखिएगा। तो मैंने यहाँ कच्चा दूध ले लिया है। विशेषकर आप इस बात का ध्यान रखिए, उबला हुआ दूध नहीं पूजा में इस्तेमाल में लाया जाता है, हमें कच्चा दूध ही चाहिए, रॉ मिल्क। तो कच्चा दूध हो गया, दही हो गया, शहद अभी मैं डाल रही हूँ। और एक बात का और ध्यान रखिएगा, क्योंकि ये मिट्टी के शिवलिंग है, बहुत ही सॉफ्ट है, बहुत ही नाजुक है, तो बहुत ज़्यादा मलना नहीं है हमें। जैसे आपके पास अगर मूर्ति है तो आप उनको अच्छे से मल मल कर नहला सकते हैं, अभिषेक कर सकते हैं, पर आपके अगर ये मिट्टी के बनाए हैं तो बहुत पोले पोले हाथों से, सॉफ्ट सॉफ्ट हाथों से आप भगवान को सेवा करते हुए भगवान की और ओम नमः शिवाय का जाप करते हुए आपको अभिषेक करना है। देखिए, मैंने घी डाल दिया था और इसके बाद हमने डाल दिया है चीनी। तो ये पांच चीज़ें आपको पंचामृत के लिए चाहिए, दूध, दही, घी, शहद और शक्कर। ये पांच चीज़ों का इंतजाम आप ऐसे रखें, शुद्ध साफ चीज़ें रखें, मन भी पवित्र रखें जब आप पूजा कर रहे हैं। ये शिवलिंग आप तब भी बना सकते हो जब आपका सोलह सोमवार का व्रत है। इस तरीके से और जब आप व्रत नहीं रखे हैं, बस आपको पूजा करना है, तब भी आप इस तरीके से पूजा कर सकते हैं शिवलिंग बनाकर घर पर। तो देखिए इस तरीके से आपको पूजा करना है। ये जो पूजा है आपको मॉर्निंग में कर लेनी है, जैसे कि दस ग्यारह बजे तक भी आप करेंगे तब भी चल जाएगा, और जल्दी कर सकते हैं तो बहुत अच्छा रहेगा। और जो उनका विसर्जन करते हैं वो हम करते हैं शाम को चार बजे के बाद। इस बात का ध्यान रखिए, तुरंत के तुरंत भगवान को नहीं उठाते हैं हम। तो अब देखिए ना फिर से जल से अभिषेक कर दिया है। अब यहाँ मैं जो चंदन होता है, सफ़ेद चंदन, ध्यान रखिएगा, सफ़ेद चंदन को आपको अच्छे से घिस लेना है हाथों में, या फिर आप कहीं किसी पत्थर पर भी घिस सकते हैं, जो भगवान के लिए जो चंदन घिसने वाला पत्थर होता है उसमें घिस सकते हैं। अब भगवान के हम त्रिनेत्र बना देंगे, जो हमारे नाग देवता है उनको पूज देंगे, कार्तिकेय भगवान जी को, गणपति जी को और पार्वती माता को पूज देंगे और नंदी को भी पूज देंगे। अब यहाँ जो रोली है वो हमने पार्वती माता को, गणपति जी को और कार्तिकेय जी को लगाया है और अशोक सुंदरी वाली जगह पर लगाया है। शिव जी को हमने नहीं लगाया, मतलब लिंग में जो होता है हमने वहाँ पर नहीं लगाया। अब हम साबुत अक्षत जो होते हैं ना वो हम इसमें भगवान को चढ़ाएंगे। ध्यान रखिए टूटे हुए चावल, खंडित चावल हमें नहीं लेना है, साबुत चावल लेना है। बस साबुत चावल में थोड़ा सा गंगा जल छिड़क लें, थोड़ा सा गीले से कर लें और फिर आप चढ़ा सकते हैं। एक बात का और विशेष आप एक उपाय कर सकते हैं इसमें, इस पूजा में, या फिर आप मंदिर जाएं तो वहाँ भी कर सकते हैं। कोई भी 108 चीज़ें गिन कर लेके जाइए और वो शिवलिंग पर अर्पित कर दीजिए। चाहे वो 108 मूंग के दाने हों, 108 चावल के दाने हों, 108 आप किशमिश ले लें, मतलब कोई भी चीज़ हो, जैसे कि 108 आप ले लें, एक, 108 बेलपत्र भी ले सकते हैं, जो भी आपको आसानी से उपलब्ध हो जाए। देखिए मैंने यहाँ शमी भी अर्पित कर दी है। शमी का आपको अगर पता हो, फिर नहीं भी पता तो भी मैं आपको बताती हूँ, शमी का एक पत्ता जो होता है ना वो 100 बेलपत्र के बराबर होता है। तो इसलिए आपको शमी मिल जाए तो आप ज़रूर शमी चढ़ाइएगा। शमी से बहुत जल्दी प्रसन्न होते हैं भगवान। नहीं तो बेलपत्र तो मिल ही जाती है, पूजा की दुकान पर भी मिल जाती है, फूल, फूल पौधों की दुकान पर भी मिल जाएगी आपको आसानी से। पर शमी का पौधा मेरे घर पर ही लगा है, इसलिए मैं वे जब मंदिर जाती हूँ जब भी चढ़ाती हूँ, घर पर भी चढ़ा देती हूँ। तो देखिए सभी चीज़ें, फूल पत्ती, कनेर का फूल, अकौआ का फूल, लाल फूल, पीले फूल, नीले फूल, जितने भी फूल हैं भगवान को सभी प्रिय होते हैं। और अपराजिता का फूल, अभी मैंने कुछ एक दो महीने पहले ही अपराजिता की बेल भी घर पर लगा ली है, उसमें बहुत सुंदर नीले फूल आ रहे हैं, तो वो भी मैं अर्पित करती हूँ। और ध्यान रखिएगा जो बेलपत्र आप अर्पित करें तो वो खंडित नहीं होने चाहिए, उसकी जो पीछे की डंडी होती है बड़ी नहीं होनी चाहिए, उसको आप काट लें, नहीं तो भगवान के ऊपर उसका भार होता है। और उल्टी साइड से आपको चढ़ाना है, यानी चिकनी वाली साइड से चढ़ाना है, तीन उंगलियों से चढ़ाइए तो उसका विशेष फल मिलता है। आप बेलपत्र का जो है मंत्र भी बोल सकते हैं, त्रिजनम त्रिजनम कारम त्रिनेत्रम त्रियामुखम त्रिजनम पापम सहारणम एक बेलपत्रम शिवर परमस्तु, इस तरीके से। या फिर ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय का जाप करते हुए, या फिर ओम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमिव बंधनान् मृत्योर्मुक्षीयमामृतात्। इस तरीके से जाप करते, जो भी आपको मंत्र आते हैं आप करते जाइए और भगवान की सेवा करते जाइए। और यहाँ मैंने चीनी का और ड्राई फ्रूट्स का भोग लगाया है और कच्चे दूध का भोग लगाया है। कच्चा दूध भगवान को बहुत प्रिय होता है, अभिषेक करने में भी और जल चढ़ाने में भी। तो इस तरीके से आपको भगवान के पैर छू लेना है, जिससे कि कोई भूल चूक हो जाए तो माफ़ करेगा। यहाँ कुछ दक्षिणा भी ज़रूर चढ़ा दीजिएगा। और फिर बाद में सोलह श्रृंगार का जो सामान होता है, सुहाग का सामान होता है, वो भी अर्पित आप यहाँ ज़रूर कीजिएगा। और फिर उसको आप किसी भी सुहागन स्त्री को दे सकते हैं और ख़ुद भी इस्तेमाल में ले सकते हैं अगर आपने व्रत रखा है तो। नहीं तो रोज़ जो पूजा होती है, नॉर्मल पूजा होती है, वो इस तरीके से आप कीजिए तो भी बहुत ही इसका महत्व मिलता है, बहुत ही इसको आपको लाभ प्राप्त होगा। अब मैंने यहाँ पर जो धूप होती है उसको भी जला लिया, इत्र लगा दिया है थोड़ा सा रुई में लेके, और भगवान से प्रार्थना करेंगे हाथ जोड़ के, कोई भी भूल चूक हो जाए हमसे तो माफ़ कीजिएगा। अब यहाँ पर जो हमारे घी की बनी हुई बाती थी, यहाँ पर हमने जला के रखी थी, उसी से हम आरती कर लेंगे। और आप चाहें तो यहाँ कपूर से भी आरती कर सकते हैं और हवन भी कर सकते हैं, जैसा भी आपको समय मिले। अब देखिए हाथों में जल ले लेंगे थोड़ा सा और आचमन कर देंगे तीन बार। और हमारे जो घंटी होती है उसको बजाते हुए, हाथ बजाते हुए भगवान को प्रसाद लगाएंगे। इस तरीके से आपको पूरी पूजा करनी है। फल चढ़ा दीजिए, जो मौसमी फल होते हैं वो आप अर्पित कर दीजिए। और अब हम आरती भगवान को देंगे, आरती खुद ले लेंगे, सिर रखकर पैर छुएंगे, कोई भूल चूक हो जाए तो अपनी भूल चूक की माफ़ी मांग लेंगे। और अब मैं आपको बताती हूँ कि हमें विसर्जन कैसे करना है। थोड़ी आपको पूजा करने के बाद जब आप थोड़ी देर का भगवान का प्रसाद रखा रहने दें, फिर आपको कम से कम दस पंद्रह मिनट बाद अपना प्रसाद तुरंत उठा लेना है, वहाँ पर प्रसाद रखा नहीं रहना चाहिए। और भगवान का जो दूध है इसको भी निकालने की कोशिश मत कीजिएगा, वो पानी में दूध में रखें तो उसका बहुत ज़्यादा अच्छा महत्व मिलता है, बहुत इसका लाभ मिलता है, क्योंकि भगवान को ठंडा ठंडा पसंद है, ठंडे में रहना पसंद है। तो देखिए अभी मैं शाम के टाइम पे आ गई हूँ मंदिर में, और यहाँ पर जहाँ आपने पूजा की थी उस भगवान को थोड़ी थाली को हिला देंगे और हाथ से प्रार्थना करेंगे हाथ जोड़कर कि आप अपने जो शिवलोक हैं वहाँ पर स्थान कीजिए, पर अपनी कृपा दृष्टि हम लोगों पर बनाए रखिएगा। और सारे फूल पत्ती मैंने एक लोटे में निकाल ली है, सभी चीज़ें जो जो आपने चुराई थी वो एक लोटे में निकाल लेंगे। आप इसका भूमि विसर्जन भी कर सकते हैं या फिर जल प्रवाह या जल बहते हुए जल में विसर्जन कर सकते हैं। पर मेरे यहाँ पर घर के बाहर ही हर श्रृंगार का पेड़ है, मैं उसके नीचे ही डाल देती हूँ ये जल, क्योंकि ये बिल्कुल सॉफ्ट हो गए हैं, बिल्कुल ये अब ये टूट जाएंगे क्योंकि, क्योंकि घर की मिट्टी से ही बनाए थे। तो ऐसा ही कीजिएगा, घर की मिट्टी से ही बनाइएगा, गमले की या गार्डन की मिट्टी से। तो क्योंकि हमने पहले इनको हिला दिया था तो हम आसानी से इनको उठा सकते हैं, अब कोई दिक्कत नहीं है, आप परेशान मत होइएगा। अब इसका थोड़ा सा जल लेकर हम पूरी थाली में बिल्कुल एक भी तिनका ना रहे, एक भी मिट्टी का दाना ना रहे, इसको आप अच्छी तरीके से उठा लीजिए। घर पर ही आप इसका विसर्जन कर सकते हैं, पर एक बात का विशेष ध्यान रखिएगा, घर के अंदर नहीं करना है, घर के बाहर क्यारी में आपको डालना है इसको। घर के अंदर जब शिवलिंग हम बनाते हैं उसका विसर्जन घर के अंदर नहीं करते हैं, और घर में रात भर के लिए शिवलिंग बनी नहीं छोड़ना चाहिए, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। सुबह बनाइए और शाम को आपको विसर्जन करना ही करना है। अब इस लोटे को सिर पर रखेंगे हम और प्रार्थना करेंगे, भूल चूक माफ़ करें भगवान।
और इसका जो जल है हर जगह अपने ऊपर छिड़क लें, सब जगह छिड़क लें, बहुत ही अच्छा रहेगा। अब चलिए मैं बताती हूँ घर के बाहर मेरे यहाँ जो क्यारी है मैं वहाँ पर लेके चलती हूँ आपको। ये देखिए मेरा ये मेन गेट है, मैं घर के बाहर जा रही हूँ। ये देखिए इस तरीके से। और ये घर के बाहर मेरा गार्डन है छोटा सा, और ये हर श्रृंगार का पेड़ है, मैं इसमें ही डाल दूँगी। और इस तरीके से छोटे रूप में आप विसर्जन कर सकते हैं और सभी काम आपके कार्य शुभ तरीके से बने, ये प्रार्थना करेंगे हम अपने भोले बाबा से। तो चलिए आज का ये वीडियो मैं यहीं समाप्त करती हूँ और आप वो वीडियो ज़रूर देख लीजिएगा मेरा कि इसको शंकर जी को, शिव परिवार को कैसे बनाना है हमें घर पर आसानी से, और मंदिर जाकर शिव जी का अभिषेक पूजन कैसे करना है वो वीडियो मैंने अभी सुबह ही डाला है, तो आप ज़रूर देख लीजिएगा। चलिए आज का ये वीडियो मैं यहीं समाप्त करती हूँ। आ, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा ज़रूर लाइक कीजिएगा। आपको बहुत बहुत धन्यवाद।